नो बॉल ओफो फिर से नो बाद केंटा आगे मस तम समझा रहे हैं तरेको नो बॉल कंट्रोल नहीं हो रही लगता तो मेरी वीडियो नहीं देखी तब से पहली और बन्यादी गलती जो बॉलर करता है जिसकी वज़य से उसकी नो बॉल होती है वो है अपना जम्प मार करने का तरीका पॉपिंग क्रीस से जो भी बॉलर चाहे लेफ्ट हो या राइट हैंड हो जब तक वो अपना जम्प ठीक तरीके से मारक नहीं करेगा तब तक उसके फुट स्टेप भी ठीक तरह से मारक अप नहीं होगे जिसकी वज़य से उसका नो बॉल होता है अगर आप राइट आम ब पैलर हैं तो फिर आप अपनी लेफट फुट से जम्प मारक करेंगे और जो लेफ टा आंप बॉलर हो इस जम्प लेएंगे अगर आप राइट आम फास्ट बॉलर हैं तो आपका पान्जिंग पॉánt लेफ्ट पर होगा और अगर आप लेफट आम फास्ट पॉलर रह तो आ आपके footstep का फासला सेम होना चाहिए इसे कहते हैं run up स्मूध होना निंग footstep ठीक करने के लिए आपको अपना run up ठीक करना पड़ेगा उसके लिए आपको cones point रखने पड़ेंगे क्योंकि जब right hand fast baller है तो आपके started balling start left foot से होगा और finish भी left foot पर ही होगा फिर इस तरह से आपका ना तो jump खराब होगा और ना ही no ball होगा और इससे आपका balling run up भी smooth होगा इस रही सबसे बन्यादी और बड़ी गलती fast baller यह करता है कि जब finishing line पर आता है तो अपनी balling crease की तरफ देखता है जिसकी वज़ा से उसकी no ball भी होती है और उसकी speed भी कम हो जाती है और चौती वह गलती है जिस पे कोई भी ध्यानी देता है और वह गलती यह है कि आपका balling step even number में होना और नमबर मतलब जुफ्त अदाद आपके no ball को खतम करने के लिए ballers को अपना balling run up और नमबर में रखना होगा जिससे ताक अदाद भी कहते हैं और वो शुरू होगा आपके landing point से पॉलर को चाहिए right hand fast baller को चाहिए कि वो अपना balling run up और नमबर से शुरू करें even number को नहीं count करना आपने और नमबर को count करना है वो तरीका इस तरह से है एक, तीन, पांच, साथ, नो जब भी right hand fast baller अपने running mark up पे जाएगा तो अपने left foot से स्टार्ट करेगा क्योंकि finishing line भी left foot पे फिनिश होगी जहां पे आप ball को deliver करो यह है वो no ball खतम करने वाली secret tips जो आपको free में कोई भी नहीं बताएगा